नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे किचन में स्वागत है दोस्तों आज हम आप सभी को लौकी के कोपते बनाना सिखाएंगे जिसके लिए आपको सबसे पहले एक लौकी लेना है और उसको रेत लेना है रेतने के बाद आपको उसमें बेसन मिलाना है बेसन जब आपने उसमें फेट लिया है तो आपको उसमें लहसन अद्रक मिर्ची का पेस्ट मिला के जीरा और नमक खल्दी डाल के पकोड़ों की तरह उसको तल लेना है तल कि आप उसको अलग रख लीजे उसके बाद कढ़ाई में ओयल डालिए ओयल डालने के बाद आपको साबूत मसाले डालने है यानि खड़े मसाले डालने है और उसमें लाल मिर्ची तेजपत्ता मिला के आपको एक कटा हुआ प्यास डाल के थोड़ा टाइम के लिए भूनन और फिर आपको एक खड़ा टमाटर पीस भी सकते हैं तोरना आप खड़ा टमाटर अपने हिसाब से आपको डाल लेना है, तो आप इसमें टमाटर मिक्स करिए, उसके बाद हल्दी गरम मसाला, जो भी आपको गरम मसाला पसान तो मैगी मसाला भी आप इसमें डाल सकते हैं, इसको मिला लीजे और भूनने दीजे, कुछ टाम जब भून जाए, तो फिर आपको इसमें पानी मिक् उतना है, इसको फड़ने दीजे, उसके बाद आपको जो पकॉड़े, आपने जो तले हैं, उसको मिक्स कर लीजे, कडही में, मिक्स करने के बाद कुछ टाम तक उसको बॉयल होने दीजे, उसके बाद कड़ाई को श्रहिए, गयस बंद कर लें. अधनिया मिलाकर आपको इस को खा सकते हैं इसकी सबसे खाज बात यह है दोस्तों क्योंई यह बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है और ही हेल्दी बहुत होती है